कृष्ण भक्ती में लेन मीरा शुरी कृष्ण से अथा प्रेम करती। कनहिया से ऐसा लगाव कि सुभा शाम, दिन के चारो पहर बस शुरी कृष्ण के ही गुण गान गाती। नठखट कनहिया की अदबुद लीलाओं से भरा वो द्वापर युग था। अब कल युग में भी मीरा जैसी कृष्ण भक्ती देखने को मिली है। 23 साल की युवती ने शुरी कृष्ण से ऐसा प्रेम किया कि उनके बाल स्वरूप लड़ु गोपाल से शादी रचाली। मेरा विवा लड़ु गोपाल जी के साथ हो रहा है और मैंने संकल्प लिया ता विवा का करीब करीब 6-7 साल पेले कि मैं इनी से ही विवा गरूँ और किसी से नहीं क्योंकि मुझे अपने आपको किसी और को नहीं सौपना। इसलिए मैं लड़ु गोपाल से उनका है उनी को सौप दिया। और फिर लड़ु गोपाल के हाथों से ही सिंदूर लेकर अपनी मांग भरी। इसके बाद विधी विधान से साथ फेरो की रसम पूरी की गई। शिवानी ने बताया कि वो पिछले साथ साल से लड़ु गोपाल से श्वाधी रचाने का सपना देख रही थी जो अब पूरा हुआ है। अब वो विरिंदा बन रवाना होगी वहागीता और शिव पूरान का अध्यन करेगी। शिवानी के पिता राम प्रताब परिहार सिक्योरिटी गाड की नौकरी करते हैं और मा मीरा परिहार घर संभालती हैं। इनकी दो बेटियां हैं, बड़ी बेटी की शादी पहले हो चुकी है, पिता का कहना है कि आप वो बहुत खुश है। बेटी शिवानी की शादी लड़ु गोपाल से हुई है, लड़ु गोपाल उनके घर के दामाद बने हैं। अब बेटी जीवन भर लड़ु गोपाल की सेवा करीगी। अच्छी शादी हो रही है। अब बहुत खुश है। ये सटाथ्थाप है, आरे कोई नहीं तरु है। ये सारे जीवन उनकोई सरपण करने वाली। बढ़िया बहुत खुशेगी बात है। बढ़िया तरीके रे चल लाई है। तब लोग आ रहा है। जे मसराविंजामन लड्डूगोफाल के संग्षाधी हो रही है। जारा जीवन लड्डूगोफाल के अपरिया बत्ती करेगी। अपने उसी आफोजी। लड्डूगोफाल के जावन दमादी अधोर खुशी इसे बड़ी बात क्या होगी। शिवानी और लड्डूगोफाल की शादी का पूरा इंतजाम छायान कन जन चेतना एवं जन कल्यान संस्थान ने किया। शादी का सर्टिफिकेट भी बनाया गया है सामाजिक संस्थान का कहना है कि ऐसा अदपुद विभा उन्होंने जीवन में पहली बार कराया है। भगवान लड्डूगोफाल का विभा कराना उनके लिए स्वभाग्य की बात है। हम दिव्याहडा है और हम चायंकन जन्चेत में जनकल्यान संस्थी एंजियो चलाते हैं अपनी। और उसी के तहत हमने आज पांच कन्यों के विभा कराया है। जिसमें से एक हमारे लड्डूगोपाल जी का भी विभा हो रहा है। उसमें पूरी रिती रिवाज के साथ सारी उनकी जो रसमें होती हैं भूभी कराया गया है। और उसके लिए हम एक marriage certificate भी उनको दे रहे हैं अपनी संस्था की तरफ से जैसा एक बर और बदू को दिया जाता है शादी के बादू देखाना भी है। वाकई में शिवानी ने अपना जीवन लड़ुको पाल को समर्पित कर दिया आज उस जोडी ने रीती रिवाज के साथ विभा किया। इस दोरान हजारों लोग इसके गवा बन कर वरवधू को शुब कामनाय देने पहुँचे। इस बीच गाउं के साथ साथ सोशल मीडिया पर भी शिवानी और लड़ुगोपाल की शादी ने खूब सुरक्या बटोरी। ग्वालियर से सुशील कोशिक की रिपोर्ट